आज की रेसिपी है होममेड मटर पनीर। इससे पहले आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल इंडियन किचन थीम में। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने 200 ग्राम छिले हुए मटर लिए हैं। उनको एक कप पानी में मैंने रख दिया है उबलने के लिए। तो एक बॉयल आने तक हम इसको उबालेंगे। थोड़ा सा इसमें ऐड कर देंगे सॉल्ट और इसको छोड़ देते हैं। जब तक इसमें उबाल आता है, तब तक हम नेक्स्ट प्रोसीजर में चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच देसी घी और 300 ग्राम मैंने यहाँ पे पनीर लिया है और इसको क्यूब्स में कट किया है। इसको हम थोड़ा सा भुनेंगे जिससे पनीर में जो पानी होता है वो इसका सूख जाए। तो यहाँ पे फ्लेम को मैंने मीडियम हाई कर रखा है और इसको थोड़ा सा जेंटली चलाते हुए हम इसका पानी सुखा लेंगे। इसको बहुत ज़्यादा हमें भूनना नहीं है, नहीं तो वो थोड़े से हार्ड से हो जाते हैं, फिर वो खाने में अच्छे नहीं लगते हैं। यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हमारा मटर भी उबल चुका है। तो अब हम इसको एक स्टेनर में स्टेन कर लेंगे, जिससे कि इसकी ओवर कुकिंग रुक जाए। तो यहाँ पे हमने मटर का केवल कच्चापन निकाला है। अगर आप फ्रोज़न मटर यूज़ कर रहे हैं तो आपको बॉयल करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे देख पा रहे हैं, पनीर हमारा बिल्कुल भुन चुका है अच्छे से और इसका पानी भी सारा सूख चुका है और इस पर कोई लेयर नहीं आई है तो हमें इसी तरीके से इसको भूनना है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। सेम कढ़ाई में मैं ले रही हूँ मस्टर्ड ऑयल तो आप जो भी ऑयल खाते हैं आप यूज़ कर सकते हैं। तो लगभग दो चम्मच मैंने यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ दो कटे हुए प्याज, छः से सात लहसुन, दो हरी मिर्च, दो इंच अदरक का टुकड़ा। इनको पहले भून लेंगे, कच्चापन निकाल देंगे। यहाँ पे कैमरा ऑन करना मैं भूल गई थी, इसलिए मैं आपको दिखा नहीं पाई, लेकिन मैंने क्वांटिटी कैप्शन में लिख दिया है। तो इसको भून के अच्छे से फिर इसके अंदर हम डालेंगे टमाटर। तो यहाँ पे मैंने चार बड़े साइज़ के टमाटर लिए हैं और उनको रफली चॉप किया हुआ है। टमाटर आप देख पा रहे हैं बिल्कुल रेड हैं और पके हुए हमने टमाटर लिए हैं। साथ में मैं डाल रही हूँ इसमें काजू। काजू 10 से 12 टुकड़े मैंने डाले हैं। ये ऑप्शनल है, चाहे तो स्किप कर सकते हैं, डालेंगे तो ग्रेवी आपकी और थिक बन के तैयार होगी। इसको कवर करके हम पका लेंगे। तो सबका तरीका अलग अलग होता है मटर पनीर बनाने का और यहाँ पे मैं जो आपको ये रेसिपी बता रही हूँ बिल्कुल सिंपल और बहुत ही टेस्टी सी सब्ज़ी बन के तैयार होती है हमारी।
तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि टमाटर हमारा गलने लग गया है। तो इसमें थोड़ा सा सॉल्ट भी ऐड कर दिया है मैंने, जिससे कि टमाटर हमारा अच्छे से गल जाए। तो ये देखिए, ये ग्रेवी लगभग हमारी बनने के लिए तैयार है। अभी हम इसको ठंडा कर लेते हैं और इसको बारीक सा हम ग्राइंड कर लेंगे ठंडा होने के बाद। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ कढ़ाई में थोड़ा सा और मस्टर्ड ऑयल। तो सब्ज़ी बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा यूज़ करेंगे। साथ में दो तेज पत्ता, लौंग मैंने यहाँ पे लिया है चार से पाँच। साथ में दो हरी इलायची मैंने डाली है और जीरा एक चम्मच मैंने डाला है। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा खड़े आ, मसाले का यूज़ हम नहीं करेंगे। और ये देखिए यहाँ पे ये क्रैकल होने लग गया है। अब मैंने यहाँ पे पिसा हुआ ग्रेवी इसके अंदर मिक्स कर दिया है। तो आप देख पा रहे हैं ग्रेवी को मैंने बिल्कुल बारीक ग्राइंड किया हुआ है। तो इसको मिक्स करके पका लेंगे। साथ में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ धनिया का पाउडर। तो दो टेबलस्पून मैं धनिया पाउडर यूज़ करूँगी। साथ में वन टीस्पून मैं डाल रही हूँ हल्दी। दो टेबलस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च। कलर अच्छा आ जाएगा, ज़्यादा तीखा नहीं होगा। और आधा चम्मच मैं इसमें डालूँगी गरम मसाला। बस इतने से मसालों में ही हम इस सब्ज़ी को बना के तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा मसाले का यूज़ नहीं करेंगे। इसको मिक्स कर देते हैं और इसको ग्रेवी हमारी जितनी अच्छे से पकेगी, हमारी सब्ज़ी उतनी ही अच्छी बन के तैयार होगी। तो इसको ढक के ही हम पकाएँगे और बीच बीच में इसको चेक करते रहेंगे। तो आप देख पा रहे हैं कि ग्रेवी का कलर भी चेंज होने लग गया है और इससे ऑयल भी सेपरेट होने लग गया है। बीच बीच में चलाते रहें जिससे कि ये जले ना और फ्लेम को हम मीडियम लो रखेंगे। दोबारा से ढक देते हैं जिससे ये और अच्छे तरीके से कुक हो जाए। यहाँ तक अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे देखिए ग्रेवी हमारी लगभग तैयार है और अभी इसको हम खोल के और ऐसे चलाते हुए थोड़ी देर भूनेंगे। ये देखिए यहाँ पे ग्रेवी बिल्कुल ही रेडी हो चुकी है हमारी और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ मटर जो हमने स्टेन करके रखा हुआ है। अगर आप फ्रोज़न मटर का यूज़ कर रहे हैं तो आप उसको बिल्कुल भी बॉयल ना करें। इस टाइम ही फ्रोज़न मटर आप ग्रेवी के अंदर मिक्स कर सकते हैं। मेरी बाकी की रेसिपीज़ भी आप चैनल पे जाके ज़रूर चेक करिए। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ, लगभग आधा ग्लास। तो आप जितना ग्रेवी रखना चाहें उसके अकॉर्डिंग पानी ऐड कर सकते हैं, पर इसकी ग्रेवी थोड़ी थिक बनती है तो ही अच्छी लगती है खाने में।
ये मिक्स कर देते हैं इसको। दोबारा से मैंने ढक दिया है तो पानी भी हमारा पक जाए जिससे। तो एक बॉयल आने तक वेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये बॉयल आ चुका है हमारी ग्रेवी में और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे पनीर। तो ये पनीर मैंने इसमें मिक्स कर दिया है। तो ये रेसिपी बहुत ही सिंपल और फटाफट बन के तैयार होती है। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिए और रेसिपी अच्छी लगे तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऐड किया है नमक और फ्रेश क्रीम का यूज़ कर रही हूँ। ये क्रीम मैंने घर पे ही दूध से उतार के मलाई बनाया हुआ है। तो यहाँ पे लगभग पाँच से छः चम्मच मैं फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ। आप चाहें तो मार्केट वाला भी यूज़ कर सकते हैं और इसको मिक्स कर देंगे। तो क्रीम डालने से इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और ये सब्ज़ी हमारी बन के बिल्कुल तैयार है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। ऊपर से मैंने थोड़ा सा क्रीम से इसको गार्निश कर दिया है। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना खूब ख्याल रखिए। Good bye, take care.